MP_farming47 में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे मूंग की एक लेटेस्ट वैरायटी हम 27 के बारे में, और पूरा डिटेल से आपको प्लाट भी घुमाएंगे क्या कंडीशन है और इसके साथ में क्या इसके प्लस पॉइंट है, इसके बारे में पूरा डिटेल से कवर करेंगे। अगर आपके आसपास कहीं भी अगर हम 27 लगी हुई है तो आप उसको विजिट कर सकते हैं, देख सकते हैं। और इसकी खासियत अगर देखें तो इसका प्लस पॉइंट ये है कि इसका जो पत्ते का साइज़ है ये काफ़ी ज़्यादा एक्सीलेंट है। जहाँ ये तीन पत्ते मिलाकर भी एक पत्ते का साइज़ नहीं ले पाते, वहाँ आप देखोगे दूसरी वैरायटी के तीन पत्ते और इस वैरायटी का एक पत्ता। तो इस कंडीशन में मतलब अगर पत्ते का साइज़ ज़्यादा है तो भोजन बनाने की क्षमता इस वैरायटी में काफ़ी ज़्यादा रहेगी। तो उसके साथ अगर इसके पत्ते के साइज़ में देखें तो पत्ते का साइज़ तो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, उसके साथ में इसमें क्लोरोफिल की मात्रा भी काफ़ी ज़्यादा है। मतलब अगर भोजन बनाने की क्षमता ज़्यादा है तो ये जो वैरायटी है इसमें प्रोडक्शन भी आपको ज़रूर देगी। उसके साथ फ्लावरिंग इसकी ये कंडीशन चल रही है, फ्लावरिंग स्टेज पे चल रहा है। और इस वैरायटी में एक खासियत और है कि ये जो वैरायटी है दूसरे रोगों के प्रति रोग प्रतिरोधक क्षमता काफ़ी ज़्यादा रखती है। इसमें इंसेक्ट का प्रकोप बिल्कुल ना के बराबर है। ऐसा क्यों? क्योंकि इसका जो पत्ता है काफ़ी ज़्यादा हार्ड है। ये देखिए पत्ता काफ़ी ज़्यादा हार्ड है और हार्ड होने की वजह से इसमें इंसेक्ट किसी भी प्रकार का कोई डैमेज कर नहीं पाते हैं। और पूरे प्लाट में जहाँ दूसरी वैरायटियों में किसान इंसेक्टिसाइड का स्प्रे कर कर के परेशान है, वहीं इस वैरायटी में अगर पूरे प्लाट में अगर देखा जाए तो इस वैरायटी में कहीं से कहीं तक एक भी पत्ता आपको डैमेज नहीं दिखेगा। ये इसकी खासियत है। दूसरी चीज़ कि इसका जो सीड का साइज़ है ये काफ़ी ज़्यादा बोल्ड है। अब बोल्ड सीड के एक तो फ़ायदे ये हैं कि बोल्ड सीड अगर है तो इसका मार्केट रेट तो आपको काफ़ी ज़्यादा मिलेगा। लास्ट टाइम अगर आप देखोगे तो मंडी में आपने देखा होगा कि जो भी वैरायटी बोल्ड सीड की थी उसका रेट आपको काफ़ी अच्छा मिला। और जहाँ दूसरी वैरायटियों की फलियाँ कुछ इस तरीके से रहती हैं, इतना साइज़ लेती हैं, उसके बाद फिर मैच्योर हो जाती हैं कुछ इस तरीके से। वहाँ अगर इस वैरायटी के बारे में बात करें तो इसकी अभी की कंडीशन में इसकी जो फलियाँ हैं कुछ इस कंडीशन में है, कहीं कहीं इसमें फलियाँ लगी हैं अभी, तो इस कंडीशन है। मतलब ये जो वैरायटी है इसकी फलियाँ बिल्कुल बीन्स की तरह हैं, बिल्कुल बीन्स की तरह हैं और काफ़ी ज़्यादा एक्सेलेंट इसका साइज़ है फली का। मतलब इसका जो दाना है काफ़ी ज़्यादा बोल्ड आएगा आपको। तो ये जो वैरायटी है आने वाले समय में किसानों को बहुत अच्छा उत्पादन देने वाली है। तो आने वाले समय में आप इस वैरायटी का सिलेक्शन कर सकते हैं। अभी तक अगर देखा जाए तो बाकी जितनी भी वैरायटियाँ हैं अगर देखें तो उसके साथ में अपना 1641 हो गया, एम एच ग्यारह बयालीस हो गया, उसके साथ I P M पाँच सौ बारह डे से एक सूर्या हो गया। तो जितनी भी वैरायटियाँ अभी तक मैंने देखी हैं उनमें इस वैरायटी का अगर देखा जाए तो ये जो वैरायटी है सबसे बढ़िया लगी अभी तक। इसके साथ आगे इसका जो भी प्रोडक्शन आएगा उसके बारे में हम आपको पूरा डिटेल से बताएंगे। और एक और इस वैरायटी की खासियत है कि जहां पर 45 डिग्री टेम्परेचर पर दूसरी वैरायटियां फूल ड्रॉप करना स्टार्ट कर देती है, वहां इस वैरायटी में ये खासियत है कि 45 डिग्री टेम्परेचर होने के बाद भी इसमें फ्लावर ड्रॉपिंग की समस्या बिल्कुल भी नहीं आएगी।
उसके साथ अगर बात करें फ्लावर की तो इसमें आपको बिल्कुल नीचे से आप देखोगे तो नीचे से इसमें यहाँ से बिल्कुल फ्लावर निकला है और उसके बाद फिर यहाँ फूल निकले हैं और यहाँ पर आप देखो तो बिल्कुल नीचे से। और इसका जो फ्लावर सेट करने का इसको अगर बात करें तो एक स्टेम ही बोल सकते हैं, ये भी काफ़ी ज़्यादा हार्ड है। और हार्ड अगर है तो इसमें अगर हवा चल रही है, बहुत तेज़ हवा चल रही है, तो इसी कंडीशन में भी इसमें फलियाँ और फूल ड्रॉप होने की बिल्कुल भी समस्या नहीं आएगी। मतलब एक प्रकार से अगर देखा जाए तो किसानों को सबसे ज़्यादा मुनाफा देने वाली वैरायटी एक तो मूंगी है। तो मूंग में अगर किसानों का देखा जाए तो जैसे इंसेक्ट का प्रकोप अगर मूंग की फसल में नहीं है, कम है, तो अगर आप आपका खर्चा अगर कम होगा तो प्रॉफिट ऑलरेडी आपका बढ़ जाएगा। मतलब इस वैरायटी में इंसेक्ट का प्रकोप भी कम है, इसमें आपको 45 डिग्री के ऊपर भी इसमें फूल फल सेट हो जाएंगे। दूसरी बात ये कि इसका सीड का साइज़ काफ़ी ज़्यादा बोल्ड है, मतलब मार्केट रेट भी इसका काफ़ी अच्छा है। तो अभी तक तो इस वैरायटी की ये कंडीशन रही है, इस टाइम भी काफ़ी ज़्यादा हार्ड है इसका। तो ये चीज़ें हैं अभी तक इस वैरायटी में। बाकी हम आगे भी आपको इस वैरायटी के अपडेट देते रहेंगे। और अगर आप इस वैरायटी के आसपास अगर हो या फिर किसी और किसान के प्लाट में अगर ये वैरायटी लगी हुई है तो आप वहाँ पर जाकर विज़िट कर सकते हैं। ये वैरायटी अभी तक तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगी है। बाकी हम आगे भी आपको इस वैरायटी के अपडेट देते रहेंगे।